अमेरिका पर लटकी आर्थिक मंदी की तलवार, क्या भारत में होगा इसका असर? भारत में कब कब आई आर्थिक मंदी?
नमस्कार, मैं हूं नितेश कुमार और आप देख रहे हैं OneIndia Hindi. दुनिया के सबसे ताकतवर और अमीर देशों में शुमार अमेरिका पर आर्थिक मंदी का खतरा मंडरा रहा है, जिसका कारण है लगातार बढ़ती महंगाई और ब्याज दरों में हो रही वृद्धि। हालांकि कई अर्थशास्त्रियों का यह भी मानना है कि यह मंदी अमेरिका के साथ साथ कई यूरोपीय देशों को अपनी चपेट में ले सकती है। एक अनुमान है कि आने वाले एक साल में अमेरिका आर्थिक मंदी के संकट में प्रवेश कर जाएगा, जिसका असर पूरी दुनिया पर दिखाई देगा। हालांकि अब आपके दिमाग में यह सवाल उठ रहा होगा कि इस मंदी का असर भारत पर क्या पड़ेगा। तो आपको बता दें कि कई अर्थशास्त्रियों का ऐसा मानना है कि मौजूदा वक्त में भले ही मंदी को लेकर अटकलें लगाई जा रही हैं, लेकिन भारत पर इसका सीधा असर होने की संभावना लगभग कम है। अमेरिका, यूरोप और चीन जैसी ग्लोबल इकोनॉमी का मंदी में जाना तय माना जा रहा है। कई अर्थशास्त्रियों और उद्योगपतियों ने अगले साल तक दुनिया में आर्थिक मंदी की संभावना जताई है। अब आपको बताते हैं कि आर्थिक मंदी का असर आम जनता यानी आप और हम पर क्या पड़ेगा। तो आपको बता दें कि आर्थिक मंदी में लोगों के पास पैसों की कमी होती है और वो अपनी जरूरतों को कम करने की कोशिश करता है। इसका नतीजा ये होता है कि मार्केट में डिमांड कम होने लगती है और सामान की बिक्री भी कम होती है। ऐसे में स्वाभाविक है, जब मांग कम होगी तो उत्पादन पर भी असर पड़ेगा। इसलिए कंपनी अपने लाभ के अनुसार ही कर्मचारियों को रखना चाहेगी, जिससे कर्मचारियों की छंटनी शुरू हो जाती है, जिससे लाखों की संख्या में लोग बेरोजगार होते हैं। वहीं आर्थिक मंदी की अहम वजह धन का प्रवाह या निवेश रुक जाना है, क्योंकि लोगों की परचेजिंग पावर घट जाती है। साथ ही देश विदेश से आने वाला निवेश भी कम हो जाता है। अंतर्राष्ट्रीय बाजार में कच्चे तेल की कीमतें बढ़ती हैं, जिससे महंगाई दर और बढ़ती है और लोग अपनी आवश्यकता की चीजें नहीं खरीद पाते हैं। डॉलर के मुकाबले रुपए की घटती हुई कीमत भी इसका एक मुख्य कारण है। मंदी के दौरान आयात के मुकाबले निर्यात में गिरावट होने से देश का राजकोषीय घाटा बढ़ जाता है और विदेशी मुद्रा भंडार में कमी देखने को मिलती है। लेकिन ऐसा नहीं है कि भारत में ऐसी मंदी कभी नहीं आई है। तो आपको बता दें कि भारत ने कई बार आर्थिक मंदी का सामना किया है। आजादी के बाद से अब तक भारत ने कुल 4 मंदी देखी है। आरबीआई के जीडीपी ग्रोथ के आंकड़े इसकी तस्दीक करते हैं। ये साल 1958, 1966, 1973 और 1980 में आई। 1957 और 58 में भारत की जीडीपी की ग्रोथ में रेट माइनस में चली गई थी। इस साल जीडीपी ग्रोथ रेट -1.2% रिकॉर्ड की गई थी। इसका मुख्य कारण आयात बिलों में भारी वृद्धि थी। वित्तीय वर्ष 1965 और 66 में भयंकर सूखे और अकाल की वजह से भारत की जीडीपी ग्रोथ फिर माइनस में चली गई। तेल संकट के कारण 1973 की मंदी के हालात बने। पेट्रोलियम उत्पादक अरब देशों के संगठन यानी OAPC ने उन तमाम देशों के तेल निर्यात करने पर रोक लगा दी थी जो योम किप्पुर युद्ध में इजराइल के साथ थे। इसके चलते कुछ वक्त के लिए तेल की कीमतें 400% तक बढ़ गई थी। 1980 में ईरानी क्रांति की वजह से दुनिया भर में तेल उत्पादन को बड़ा झटका लगा था और इसी वजह से इस साल भारत में मंदी आई थी। इस दौरान भी तेल आयात की कीमतों में बेहताशा वृद्धि हुई। अब आखिरी बात कि ये मंदी आती कैसे है। जब किसी देश की अर्थव्यवस्था में लगातार दो तिमाहियों में जीडीपी ग्रोथ घटती है तो उसे टेक्निकली मंदी का नाम दिया जाता है। दूसरे शब्दों में अगर इकोनॉमी की रफ्तार जब बढ़ने की बजाय गिरने लगे और अगर यह सिलसिला कई तिमाहियों तक जारी रहता है तो देश में आर्थिक मंदी के हालात बनते हैं। ऐसे में देश की पूरी अर्थव्यवस्था खस्ता हाल हो जाती है। तो दोस्तों, उम्मीद है आपको हमारी ये जानकारी पसंद आई होगी। ऐसी तमाम अपडेट्स के लिए आप बने रहिए OneIndia Hindi के साथ।